नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूंगा दिग्गज एक प्राइवेट बैंक के बारे में, जिसका नाम आप पहले देख चुके हैं, एक्सिस बैंक। तो एक्सिस बैंक जो है वो देखा जाए एक आ, इंडिया का फोर्थ लार्जेस्ट प्राइवेट बैंक है। मतलब जितने सारे प्राइवेट बैंक्स हैं उनमें देखा जाए तो आ, Axis bank fourth largest private bank है। तो इस बैंक के बारे में यहाँ पे बात करूंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए। तो इस बैंकिंग के ऊपर एक बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है। इस गुड न्यूज़ क्या है वो तो आपको जरूर बताऊंगा। तो उससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे डेली बेसिस आपको स्टॉक मार्केट इंफॉर्मेशन और अपडेट चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के गुड न्यूज़ के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आज के दिन स्टॉक में कित, कितना शानदार यहाँ पे तेजी देखने को मिला, करीबन वन परसेंट तक। और पिछले दिनों के चार्ट पैटर्न देखेंगे तो और भी शानदार तेजी था। कल के दिन तो करीबन करीबन साढ़े तीन चार परसेंट तक तेजी देखने को मिला। इस साढ़े तीन चार परसेंट का तेजी के पीछे एक बड़ा कारण है, एक बड़ा रीजन है। तो वो रीजन क्या है, वो कारण क्या है, उसी के बारे में यहाँ पे बात करूंगा। तो एक एक करके पूरा डिटेल्स देखिए, तभी आपको सारे डिटेल्स यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बहुत कुछ यहाँ पे जानने का और सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहली बात, जो यहाँ पे बैंक का नाम यहाँ पे मैं बताने वाला वो है सिटी बैंक। तो सिटी बैंक के बारे में आप बहुत सारे दोस्त जानते भी हैं, ना भी जानते हैं, फिर भी मैं आपको बता दूं, ये एक अमेरिकन बेसिस बैंक है। आप देख सकते हैं एक यहाँ पे देखिए, first national cities bank of New York. तो न्यूयॉर्क के एक कंपनी है। तो इस सिटी बैंक जो है वो इंडिया में इतना दिनों तक बिजनेस कर रहा था, मतलब इतना दिनों तक खुद का बिजनेस यहाँ पे फैला के रखा था। अभी वो कंपनी टोटली खुद को यहाँ पे सारे के सारे उसका जो सेक्टर है, सारे के सारे उसका जो फाइनेंस सेक्टर है, उसका जो बैंकिंग सेक्टर है, उसको उसको बेच कर वो न्यूयॉर्क चला गया। मतलब न्यूयॉर्क जाने के लिए टोटली फाइनलाइज हो चुके हैं। तो किसको बेचा, जो बे मतलब यहाँ पे उनका जो पूरा के पूरा हंड्रेड परसेंट शेयर, यहाँ पे देखिए कोई भी परसेंटेज नहीं लेकर लेके गया, हंड्रेड परसेंट शेयर उन्होंने बेच के गया। और वो शेयर बेचा किसको, एक्सिस बैंक को। तो यहाँ पे एक्सिस बैंक का जो तेजी है इसके पीछे जो बिग रीजन है वो रीजन आप देख सकते हैं। यहाँ पे टोटली जो रीजन है इसका, वो बैंकिंग को टोटली बेचकर चला गया। तो किसको बे, बेचा, मैं पहले आपको बता बता चुका हूँ, फिर भी बता रहा हूँ कि एक्सिस बैंक को बेचा। पहले सिटी बैंक के साथ सिटी बैंक के साथ जो डील्स हुआ था, किसके साथ, कोटक बैंक के साथ। तो कोटक और एक्सिस इस दोनों बैंक सिटी बैंक को खरीदने के लिए बहुत जोर शोर से काम चलाया था। और फाइनली सक्सेस जो हुआ वो है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक को ही मिला सारे के सारे हिस्सेदारी, हंड्रेड परसेंट हिस्सेदारी इस बैंक को मिला। तो यहाँ पे एक्सिस बैंक का कितना फायदा हुआ, कितना लॉसेस हुआ और क्या इस कंपनी के ऊपर फ्यूचर में और भी फायदा हो सकता है, तो इस तरीके से क्वेश्चन के बारे में यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ। तो चलो सबसे पहले न्यूज़ के ऊपर चला जाता हूँ। न्यूज़ में ही सारे डिटेल्स यहाँ पे छुपे हुए हैं, तो न्यूज़ के बारे में आप देखेंगे तो सारे डिटेल्स आपको एक एक करके क्लियर हो जाएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा वो न्यूज़ है। यहाँ पे देखिए सिटीज सिटी सिटी बैंक जो है, Citi joins list of foreign banks. यहाँ पे देखिए scaling down India ops with twelve thousand three hundred twenty five crore. बहुत ज़्यादा पैसा देकर बेचना नहीं पड़ा, मात्र twelve thousand three hundred twenty five crore में बेच दिया। किसको? एक्सिस बैंक को। Arms sale to Axis Bank. तो आप देख सकते हैं अमेरिकन बैंक, अमेरिकन बैंक में थोड़ा सा जूम कर देता हूँ और भी क्लियर। हाँ चलो, American bank major Citi Bank, Citi has joined a long list foreign bank that have either exit or cut down on their business. यहाँ पे देखिए टोटली बिजनेस कट डाउन करने वाला है और, और India with the sales of the consumer banking business to Axis Bank. Overall बात करूँ तो twelve thousand three hundred twenty five crore का टोटल बजट देकर यहाँ पे बेचा गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं एक्सिस एक्सपर्ट्स फॉर सिंग, यहाँ पे देखिए Singaporean leading leaders D S B sorry D B S D B S bank भी सिंगापुर का बैंक है और भी, भी वो भी क्या बता रहा है, which has यहाँ पे देखिए expected to person it's the country and also acquire a domestic provide sector bank many foreign leader. मतलब यहाँ पे जो फॉरेन जो बैंकिंग था उसको टोटली बेचा गया। तो यही डी बी एस बैंक भी बता रहा है कि अच्छा खासा एक अपॉर्चुनिटी एक्सिस बैंक को मिल गया। तो यहाँ पे टोटली जो सेक्टर को बेचा गया, क्या क्या बेचा वो भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा डिटेल्स में आपको दिया गया है। तो यहाँ पे पूरा के पूरा सेक्टर बेचा गया और वो भी एक अच्छा खासा प्राइस में twelve twelve thousand three hundred crore का टोटल प्राइस में यहाँ पे बेचा गया। तो ऑब्वियसली बैंकिंग एक्सिस बैंक का जरूर फायदा होगा क्योंकि जित, इसका जितने सारे कस्टमर है वो सारे के सारे कस्टमर एक्सिस बैंक के ऊपर आ जाएगा। और साथ ही साथ इस कंपनी का जितने सारे एफ डी था, जितने सारे सेविंग्स था, जितने सारे करंट अकाउंट था, सारे के सारे यहाँ पे एक्सिस बैंक के ऊपर आने आ, आ जाएगा। सिर्फ यही बात के ऊपर चर्चा चल रहे थे कि जो सिटीज बैंक का जितने सारे एम्प्लॉयज थे, सिटीज बैंक का काम करने के लिए बैंकिंग एम्प्लॉय तो होना, मतलब बैंकिंग एम्प्लॉय तो थे, वो कहाँ गए, कहाँ जाएगा, वो भी सेटलमेंट हो चुके हैं, वो भी एक्सिस बैंक के ऊपर ही ज्वाइन करेगा। और जो सिटीज बैंक के ऊपर काम कर रहे थे वो अभी एक्सिस बैंक के लिए काम करेगा क्योंकि हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट का शेयर का हिस्सेदारी अभी एक्सिस बैंक बन चुके हैं इस कंपनी को पूरा पूरा के पूरा खरीदने के बाद।
तो क्या अभी एक्सिस बैंक के एक्सिस बैंक में जो तेजी देखने को मिला वो क्या कंटिन्यू रहने वाला, क्या फ्यूचर में इस तरीके से आ, जो परफॉर्मेंस है वो चेंजिंग होते रहते हैं, मतलब चेंजिंग होते रहेंगे, और क्या एक्सिस बैंक के ऊपर अभी निवेश करना चाहिए? ऑब्वियसली मैं एक चीज जरूर कहूंगा, इंडिया में जितने सारे बैंकिंग है, जितने सारे प्राइवेट बैंक है, उनमें से एक्सिस बैंक भी एक जबरदस्त बैंक है, कोई छोटा मोटा बैंक तो नहीं है। दो लाख करोड़ से भी ज्यादा इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है, दो लाख थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का इसका मार्केट कैप है। और कंपनी का पी रेशियो भी देखिए एक रीजनेबल प्राइस में है एटीन परसेंट, और कंपनी का इंडस्ट्रीज पी रेशियो सेवनटीन, मतलब इसका इंडस्ट्रीज पी रेशियो के से कंपैरिजन करूँ तो एकदम ठीक ठाक लेवल में है, एकदम सेम टू सेम लेवल में देखने को मिला। और कंपनी के देखिए बुक वैल्यू के बारे में बात करूँ तो थ्री हंड्रेड थर्टी सेवन इसका बुक वैल्यू है। रिटर्न ऑफ इक्विटी के बारे में बात करूँ तो सेवन पॉइंट फाइव एट इसका रिटर्न ऑफ इक्विटी है। और एनुअली जो इनकम है वो देखा जाए तो seven thousand one hundred ninety six crore का टोटल एनुअली इनकम है। और प्रोमोटर के पास होल्डिंग जो है वो nine point seven one percent का होल्डिंग। हाँ, कर्जा भी देखिए कंपनी आठ लाख साढ़े आठ लाख तक कर्जा लेके रखा है। देखिए बैंकिंग सेक्टर में कर्जा लेना आम बात है, कर्जा तो वो लेकर ही काम करते हैं। तो eight point three zero percent का कर्जा तो मैं कहूँगा उतना ज़्यादा कर्जा भी नहीं है, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर में इस तरीके से कर्जा आपको हमेशा देखने को मिलेगा। कंपनी के हाथ में देखिए ग्यारह हज़ार सात सौ करोड़ का कैश भी है। और देखिए कर्जा लेने के बाद भी कंपनी हर इंटरेस्ट को पे करने के बाद, हर एक्सपेंस को, हर टैक्सेस को पे करने के बाद भी कंपनी सात हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा इनकम कर रहा है। तो ज़्यादातर पॉसिबिलिटी इसको मतलब पॉजिटिविटी इस कंपनी के ऊपर देखने को मिलेगा। और प्रोमोटर के पास nine point seven one percent का होल्डिंग है। तो ओवरऑल बात करूँ, कंपनी देखिए इंडिया का फोर्थ लार्जेस्ट प्राइवेट बैंक है। और यहाँ पे कंपनी का जो साल भर की बात बारे में बात करूँ, आप देखेंगे तो साल भर में हर साल में कंपनी खुद को जिस तरीके से इनकम को ग्रोथ कर रहा है, आप देख सकते हैं रेवेन्यू रेवेन्यू कितना शानदार ग्रोथ हो रहा है यहाँ पे। और साथ ही साथ कंपनी का जो एक्सपेंस है उसको भी अच्छा खासा कंट्रोल किया कंपनी ने, क्योंकि पचास परसेंट तक कंपनी का एक्सपेंस कम हुआ। देखिए छियासठ हज़ार करोड़ का टोटल इनकम हुआ और टोटल सेल्स हुआ, और यहाँ पे तैंतीस हज़ार करोड़ का टोटल एक्सपेंस हुआ, मतलब पचास परसेंट कम एक्सपेंस कंपनी ने किया है। यही सबसे बड़ी बात होती है दिग्गज कंपनी के, जो एक्सपेंस को बहुत कम करते हैं, क्योंकि उसका वो जानते हैं उसको अच्छा खासा यहाँ पे इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। तो इंटरेस्ट भी पे जिस तरीके से किया, तो इंटरेस्ट पे करने के बाद, टैक्सेस पे करने के बाद कंपनी के हाथ में जो प्रॉफिट आया वो करीबन सेवन थाउजेंड करोड़ का लास्ट टाइम लास्ट बार में कंपनी सेवन थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट किया। तो प्रॉफिट एक अच्छा अच्छा खासा लेवल में यहाँ पे देखने को मिला। और एक चीज मैं जरूर यहाँ पे कहने वाला हूँ, कंपनी देखिए आपको ऑब्वियसली रिटर्न तो जरूर दिया, मगर उतना खास रिटर्न मुझे नहीं लगता कि उतना खास यहाँ पर रिटर्न मिला। तो फिर भी देखिए कंपनी पॉजिटिव रिटर्न आपको हर साल में देते आए हैं। करीबन एवरेज निकल के दूँ करीबन आठ से दस परसेंट तक कंपनी आपको रिटर्न देते रह, देते आए हैं। तो कंपनी का सेल्स ग्रोथ, कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ सारे के सारे पॉजिटिविटी में है। तो कुछ थोड़ा सा नेगेटिविटी जरूर है, मगर ज़्यादातर पॉजिटिविटी इस कंपनी के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। तो इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ, देखिए अगर कंपनी खराब होते तो प्रोमोटर के बाद एफ I S और डी I S इतना माल नहीं उठाते। देखिए एफ I S ने कितना माल उठाया, सैंतालीस परसेंट, कितना ज्यादा माल यहाँ पे उठा के रखा। डी I S ने कितना, तीस परसेंट होल्डिंग डी I S के पास है, और बारह पास कितना, बारह परसेंट कितना, वो भी पब्लिक के पास। तो ओवरऑल हर किसी के पास इस कंपनी की हिस्सेदारी है। तो आपके पास इस कंपनी की हिस्सेदारी है तो जरूर लॉन्ग टर्म के लिए सोचना, लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे होल्ड करना, क्योंकि कंपनी जबरदस्त है। हाँ, बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी है, बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन है, आ, करीबन थर्टी फोर्टी परसेंट तक गिरावट भी हो जाता है। तो फिर भी पैनिक पैनिक होकर कोई भी शेयर बेच मत देना, क्योंकि इस तरीके से परफॉर्मेंस हमेशा चलते रहेंगे। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।